असलाम लेकूम गुलाल का एक और बहुत ही खुबसूरस आर्टिकल इंस्टॉक आया है फुल सॉफ्ट और गेंजा फैब्रिक पे एक कम्प्लीट मेक्सी है ठीक है प्लम कलर में ये आर्टिकल है जो डाक पर्पल कलर होता है सेम ऐस ओरिजिनल आई में आपको इसकी डिटेल बताती हूँ मेक्सी स्टाइल में भी आप इसको स्टिच करवा सकते हैं और लहंगा स्टाइल में भी ठीक है इसके ओपर सारा गोल्डन काम है हैंडमेट वर्क है सबसे पहले आगे इसकी फ्रंट साइड की योग आगी इस पर सारा तिला वर्क, सिक्विस, labour x, सब हुआ वैस पर इसके तीक है गोल्डन इस पर सारा काम है प्लम कलर में ये आर्टिकल है और गेंज़ा फेबरिकपर या आगे इसकी front side, यहां से यह neckline बनेगी इसकी और back इसकी plane है, ठीक है, soft organza है, back इसकी plane है इसको आप दोनों style में stitch करवा सकते हैं, maxi में भी और लहंगा style में भी अब आगे इसकी नीचे maxi का fabric, ठीक है, 6 कलिया front की है full handmade, यह देखें, बहुत ही खुबसूरत color है, जो वीडियो में नजर आ रहा है 6 कलिया front की है और 6 ही back की है, अभी मैं आपको front side की कलियों का fabric दिखा रही हूँ और इसकी embroidery, यह देखें, बहुत हुबसूरत इसकी सारा काम है, उपर से नीचे तक, यह सारा भराव है यह देखें, ठीक है, light और dark gold color में, यहां से जब आप इसको कलिया डालेंगे, ठीक है, तो इसमें piping करवाएंगे तो यह design इसके साथ जोड़ जाएगा, तो आपका बहुत ही खुबसूरत सा, यह dress ready होगा, नीचे से आप इसको cut work करवा लिजेगा तो बहुत हुबसूरत लगेगा, सेम जिस तरह से model ने wear किया वै, यह देखें, यह जब इसके साथ कलिया जोड़ जाएगी, तो यह यहां से यह design बन जाएगा, नीचे से अब आगे इसकी back की कलिया, ठीक है, front full handmade थी और यह आगे इसकी back, back भी same है, लेकिन इस पे hand work नहीं है, इस पे सारा तिल्ला, sequence और thread work है पल्स का काम है, dark purple plum कलर है, अभी मैं आपको इसको set करके भी दिखाती हूँ, 12 कलिया टोटल इसकी बनेगी, front की 6 और back की 6 यह देखें, मैंने सामने इसको set किया है, मैक्सी को, यह नीचे का fabric है, 6 कलिया, यह नी आपका जब stitch होगा तो इस तरहां से इसका design बन जाएगा, सारा, ठीक है, cut work के साथ, और नीचे आप इसको काविया करवा सकते हैं, बहुत खुब सुथ लगेगा, इसकी योग मैंने set किया है, देखें कितनी heavy maxi है, अब आगे इसके same fabric में, soft organza में, full heavy embroidered sleeves, यह इसके sleeves हैं, ठीक है, both sided इसके sleeves आ गए, यहां से भी आप इसको cut work करवा सकते हैं, वो आपके अपनी मर्जी है, यह आगे इसके sleeves, same इसी तरह से, अब आगे इसका दुबट्टा, green color में इसका same fabric में दुबट्टा है, और गेंजा में, यह देखें, यह इसका दुबट्टा है, green color में, dark green color में, और सारा center में इस तरह से दुबट्टे पे sequence और तिला वर्क है, ठीक है, soft organza है, hard organza नहीं है, यह plum यान दुबट्टा इसका green है, और maxi इसकी plum color में है, अब आगे दुबट्टे का one side जो border है, वो इस तरह से embroidered है, light pink color में, यह दुबट्टे के एक side पे अप्लिक होगा, चाहे आप इसको front side पे अप्लिक करवा लें, यह देखें, ठीक है, इस तरह से दुबट्टे पे लगेगा, फिर आगया इसका second वाला border, इस पे सारी इस तरह से embroidery है, यानि एक border पे embroidery है, यानि के काम है, यह जो मैंने आपको पहले दिखाया है, second वाला इसका border यह आगया, ठीक है, यह चारो side के border लगेंगे दुबट्टे पे और यह आगए छोटे वाले पलू, यह छोटी वाली side पे लगेंगे तो आपका दुबट्टा बहुती हुपसूरत सा ready होगा, इसी तरह से same, जिस तरह से model ने wear किया है, last में आगए raw silka trouser, same color में, complete मैंने आपको गुलाल की बहुती हुपसूरत सी maxi दिखा दिये, thank you.